नमस्कार, अगर आपको Anal Fistula है और आपको किसी भी ट्रीटमेंट से आराम नहीं मिल रहा है तो फिर इस वीडियो को ज़रूर देखिए, क्योंकि यहाँ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे homeopathy से Anal Fistula की कंप्लेंट्स आपकी पूरी तरह से ठीक हो सकती हैं, यानी रिकवरी बहुत अच्छी हो सकती है, Fistula से छुटकारा आपको मिल सकता है। तो ज़रूरी है जानना कि सेल्फ मेडिकेशन में homeopathy कैसे इस्तेमाल करें, कौन सी दवाइयाँ यूज़ करें और कैसे homeopathy आपको फ़ायदा देगी। तो वीडियो सिर्फ आपके लिए है, समझदारी वाला वीडियो है, आपको फ़ायदा पहुंचाने के लिए बनाया गया है। रिक्वेस्ट है आप प्लीज़ इसे पूरा देखिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वीडियो में कि भाई ये Anal Fistula क्या है। देखिए, Anal Fistula basically एक ओपनिंग है, एक ट्रैक्ट है, एक रास्ता है जो कि आपके एनल एरिया यानी लेटरिन वाली जगह से होकर आपके लेटरिन वाली जगह यानी एनल एरिया के आसपास जो वो स्किन होती है, जो स्किन सरफेस होती है, वहाँ पर बन जाता है, जिसकी वजह से उसके अंदर से डिस्चार्जेस, फ्लूइड आने शुरू हो जाते हैं। तो कुल मिला के अगर आपके लेटरिन वाला एरिया यानी आपका रेक्टम उस गुदा द्वार से ऊपर का जो सरफेस है वहाँ पर कोई भी क्रैक बन जाए, जिसे हम बोलते हैं फिशर, और उसमें कोई इन्फेक्शन हो जाए और वो इन्फेक्शन की वजह से पस इकट्ठा होने लग जाए, उसमें एब्सेस बन जाए, तो वो धीरे धीरे करके एक रास्ता बना लेगा और वो रास्ता आपके गुदा द्वार यानी एनल ओपनिंग के बाहर जो खाल है, स्किन है, वहाँ पर वो रास्ता आके खुल जाएगा। तो वो सारा का सारा पस, सारा का सारा फ्लूइड जो भी कुछ है उस रास्ते से बाहर निकलेगा, ना कि आपके लेटरिन वाली ओपनिंग यानी गुदा द्वार से। तो ऐसे में ये जो एक छोटी सी सिचुएशन है ना, ये मरीजों के लिए बहुत ज़्यादा पेनफुल हो जाती है। इसी वजह से लोग इससे परेशान होते हैं, क्योंकि इसकी डायग्नोसिस सही से नहीं हो पाती, दवाई सही से नहीं मिल पाती, मैनेजमेंट लोगों को नहीं पता, इसलिए इससे लोगों को निजात नहीं मिल पाती है। और मैं आपको बता दूं, सर्जरी करने के बाद भी दोबारा Anal Fistula बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। अब सवाल उठता है सिम्टम्स क्या हैं, हमें क्यों भाई इससे डरना चाहिए। देखिए, डरना नहीं चाहिए, कोई बहुत बड़ी तकलीफ नहीं है, पर सिम्टम्स बड़े पेनफुल हैं। होता क्या है कि आपका जो लेटरिन वाली ओपनिंग है इस तरह से, उसके आसपास आपको ऑब्वियस बात है जब आप मोशन जाएंगे, बावल मूवमेंट यानी पोटी पास करने के लिए जाएंगे, डेफिकेशन के लिए जाएंगे, तो उसमें जब आप हल्का सा भी स्ट्रेन लगाएंगे तो क्योंकि उसके आसपास एक ट्रैक्ट बन गया है, तो जो स्किन, जो मसल्स, जो एरिया है वो हो जाएगा सोर यानी दर्दनाक। उसमें आपको दर्द होगा, भयंकर सूजन आएगी, सूजन के संग में उसमें से पस ड्रेन आउट हो सकता है, पानी निकल सकता है, बैठने उठने चलने में आपको दिक्कत हो सकती है। पेशेंट्स आते हैं जो कहते हैं कि 10 मिनट कुर्सी पर बैठना मेरे लिए मुश्किल हो जाता है।
जब आप मोशन पास करने जा रहे हैं तो आपको दिल में खौफ हो जाएगा, इतना पेन पेशेंट को होता है। और पास करने के बाद या पास करने के दौरान का जो दर्द है वो पेशेंट्स के लिए असहनीय होता है। बहुत सारी पेन किलर खाने के बाद भी उस सूजन में, उस दर्द में आराम मरीजों को नहीं आ पाता है और जब पूरा पस धीरे धीरे करके ड्रेन आउट हो जाता है तब कहीं जाके मरीज राहत की सांस लेता है। तो ये जो सिम्टम्स है ना Fistula के, सुन के महसूस हो रहा होगा कि दर्दनाक हैं, वास्तव में पेशेंट्स के लिए बहुत पेनफुल होते हैं। इसीलिए सही जानकारी मरीजों तक पहुंचाना हम डॉक्टर्स की एक जिम्मेदारी है। अब सवाल उठता है कैसे डायग्नोज करेंगे कि आपको Fistula है। बहुत आसान तरीका है। देखिए, आप एक डॉक्टर के पास जाएं, उन्हें बताएं कि मुझे गुदा द्वार यानी एनल एरिया में मुझे कुछ स्वेलिंग आ रही है, मुझे कुछ पेन हो रहा है, बैठने उठने में दिक्कत हो रही है। एक एग्जामिनेशन होगा, देखा जाएगा, हो सकता है लैक्सेटिव लगाकर वहाँ पर जो है चेकअप किया जाए डॉक्टर्स के द्वारा, जिससे कि क्लियर हो कि वहाँ Fistula है कि नहीं। पर कई बार मरीज डरते हैं चेकअप कराने से क्योंकि पेन होता है। तो सबसे ईजी डायग्नोस्टिक टेक्निक है एमआरआई फिस्टुलोग्राम। आप एक एमआरआई सेंटर में जाएं, उनसे कहें कि मेरे को गुदा द्वार के आसपास के एरिया का स्कैन करवाना है, उसको बोलते हैं फिस्टुलोग्राम। तो एमआरआई फिस्टुलोग्राम से क्लियर हो जाता है कि Anal Fistula जो है वो एक है या मल्टीपल है, कहाँ से कहाँ तक है और आसपास के एरिया में सराउंडिंग टिश्यू में क्या-क्या दिक्कतें आ रही हैं। उससे किसी भी डॉक्टर की फर्दर डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट का तरीका इंक्रीज हो जाता है, इंप्रूव हो जाता है। अब बात कर लेते हैं मैनेजमेंट की कि भाई अगर आपको Anal Fistula हो जाए तो किन बातों का आपको ध्यान रखना है। नंबर वन, आपको सबसे पहले डेफिकेट यानी मोशन पास करते समय स्ट्रेनिंग यानी जोर नहीं लगाना है। अगर आपने जोर लगाया तो फिर होगा क्या, जोर लगाने की वजह से वो जो ट्रैक्ट है, वो ओपनिंग है, वो और बड़ी हो सकती है, या फिर उस एरिया से मरीज को बैठने में, उठने में, चलने में तकलीफ बढ़ सकती है। अब देखिए मैनेजमेंट में दूसरी बात समझिए, अगर एक बार पस आने लग जाए या वाटरी डिस्चार्ज होने लग जाए या सफ़ेद रंग का कोई डिस्चार्ज होने लग जाए तो ऐसे में आपको समझना पड़ेगा कि वो जो ओपनिंग है उसमें कहीं ना कहीं अंदर कोई एक ऐसा पैसेज बन गया है जिसमें बहुत सारा पस इकट्ठा हो सकता है। तो इसलिए जितना कम प्रेशर उस पर पड़े उतना बेटर। तो ज़्यादा देर अगर बैठ रहे हैं या आपको बैठकर काम करना है तो आपको अपनी चेयर के ऊपर एक बहुत ही कंफर्टेबल सी पिलो रखना बहुत ज़रूरी है। मैंने एक फ़ोटो यहाँ पे लगाया है, आप एक ऐसा पिलो मेमोरी फोम वाला अपनी चेयर पर रखें ताकि उस एरिया पर प्रेशर बहुत ज़्यादा ना पड़े। सिकाई और सफाई बहुत ज़रूरी है। आपको एक टब चाहिए जिस टब में आप गुनगुना पानी डालें, थोड़ा सा नमक डालें और नमक डालने के बाद, या कुछ लोग फिटकरी भी डालते हैं, वो भी बड़ी इफेक्टिव है, उसे डालकर कुछ देर रखे रहने दें और उसके बाद उसमें बैठ जाएं और कम से कम 10 मिनट के लिए बैठें। तो उससे क्या होगा कि उस एरिया की सिकाई भी होगी और सफाई भी होगी ताकि फर्दर बैक्टीरियल इन्फेक्शन पेशेंट को ना हो।
फिर आपको कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज से बचना है तो उसके लिए आपको स्टूल सॉफ्टनर यानी लेट्रीन को सॉफ्ट करने की दवा नहीं लेनी है, लेक्सेटिव लेना है जिससे कि लेट्रीन बहुत आराम से पास हो जाए और आपको ज़्यादा प्रेशर ना लगाना पड़े। ठीक। फिर लास्ट आपको हाइड्रेशन रखना है खुद का, आपको पानी ज़्यादा पीना है, आपको सैलेड्स, आपको फ्रूट्स, आपको छोटे छोटे पीसेस में अगर खाएंगे, ग्रेट करके खाएंगे तो वो आसानी से पेट में भी पचेंगे और फिर आपको मोशन पास करने में जो फाइबर की रिक्वायरमेंट होती है ना वो भी फुलफिल करेंगे। इसके अलावा मिलेट्स अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करिए और इन्फ्लेमेटरी फूड खासकर दूध या दूध से बनी चीज़ों से बचिए। इससे आपको Fistula नामक कंप्लेंट्स में इंप्रूवमेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाएंगे। अब आ जाइए दवाइयों के ऊपर कि भैया क्या होम्योपैथिक दवाइयाँ Fistula के मरीज़ की मदद कर सकती हैं? बिल्कुल कर सकती हैं, क्योंकि होम्योपैथी में बहुत ही मार्वलस एंटीबायोटिक होम्योपैथिक दवाइयाँ मौजूद हैं। अब आपको समझा दूं कि जो वो ट्रैक्ट है, क्योंकि उसमें पस बन रहा है, वाटरी फ्लूइड बन रहा है, या कोई भी डिस्चार्ज हो रहे हैं, बिना किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के वो डिस्चार्जेस नहीं आएंगे। तो अगर आप ज़्यादा अगर एलोपैथिक एंटीबायोटिक्स खाएंगे तो वहाँ पर आपको पेट खराब होने की और मल्टीपल तरह की चीज़ों के तकलीफ़ें हो सकती हैं। और ज़्यादा पेन किलर खाने से आपको आपके ऑर्गन्स में भी जोर पड़ सकता है, आप भी जानते हैं। तो ऐसे में सेफर साइड दवाइयाँ हैं होम्योपैथी के अंदर कि ना तो आपके किसी ऑर्गन पे फ़र्क पड़ेगा, ना कोई आपको साइड इफ़ेक्ट्स मिलेंगे, और साथ ही साथ आपको Fistula नामक परेशानी में दर्द में आराम आएगा, सूजन में आराम आएगा, सिम्टम में आराम आएगा और डिस्चार्ज में आराम आएगा। साथ में हो सकता है वो Fistula धीरे धीरे करके भर भी जाए। तो ये पांच फायदे होम्योपैथिक दवाइयाँ आपको दे सकती हैं, इसलिए आपको होम्योपैथी को चुनना चाहिए। कौन सी दवाइयाँ हैं जो सेल्फ मेडिकेशन में आप ले सकते हैं? Number one medicine is Berberis vulgaris. चौंकिएगा मत, बहुत अच्छी दवा है। बर्बरिस वल्गेरिस किडनी स्टोन बहुत बढ़िया निकालती है, आप सभी जानते हैं। सही डोसेज में लेते हैं, बहुत फायदा करती है। टिंचर्स में लोग बोतल की बोतल पी जाते हैं पथरी निकालने के लिए, पर अगर Fistula हो जाए तो बर्बरिस बहुत बेहतरीन दवा है। क्यों? जब सूजन आ रही हो, खुजली आ रही हो, डिस्चार्ज जैसे जैसी सेंसेशन फील हो रही हो, दर्द हो रहा हो और आपको छूने में दर्द महसूस ज़्यादा लगे, आप बड़े टेंडर हो, डर लगने लग जाए कि मैं छू नहीं पाऊंगा उसको, दर्द चालू हो जाएगा, बैठ नहीं पाऊंगा, दर्द चालू हो जाएगा, तो ऐसी सिम्टम्स के लिए बर्बरिस वल्गेरिस बहुत अच्छी दवा है। थर्टी पोटेंसी में इस्तेमाल करें, दिन में तीन बार यूज़ कर सकते हैं। पाँच बूंद दवा दो चम्मच पानी में डालकर लगभग पंद्रह दिन तक लें। इंप्रूवमेंट ना आए तो अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। नंबर टू बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन जो यहाँ पर आती है वो है सिलीशिया। देखिए सिलीशिया आप भी मान के चले सर्जन्स नाइफ है, होम्योपैथिक सर्जन का नाइफ है जो कि अंदर से पस और गंदगी को बहुत अच्छी तरह से बाहर निकालने की एक सक्षम दवा है। तो जब आपको क्लियर हो कि डिस्चार्जेस जो हैं वो बदबूदार हैं, गंदे आ रहे हैं, चिप चिपचिपाहट बहुत ज़्यादा है, येलो कलर के बहुत ही गाढ़े गाढ़े से आ रहे हैं और अब अब पेशेंट को संग में पेन भी बहुत हो रहा है, तब यहाँ पर सिलीशिया एक बहुत अच्छी दवा है। आप सिलीशिया को बायोकेमिक में इस्तेमाल करें, सेल्फ मेडिकेशन में तो ज़्यादा बेटर है। तो ऐसे में सिलीशिया 12x या सिलीशिया 30x में आप प्रेफर कर सकते हैं। और चार टैबलेट दिन में तीन बार के हिसाब से अगर आप रेगुलरली लेते हैं, मुंह में डालकर इसे चूस लेते हैं और लगभग पंद्रह दिन तक कंटिन्यूसली लेते हैं तो आपको इम्प्रूवमेंट ज़रूर आएगा। लेकिन अगर कभी इमरजेंसी है, पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है, एक्सक्रूशिएटिंग है और आपको ऐसा लग रहा है मुझे डॉक्टर के पास भागना ही पड़ेगा या पेन किलर खानी ही पड़ेगी, तो आप इन टैबलेट्स को दिन में पाँच बार तक हर तीन घंटे के अंतराल पर भी अगर लेंगे तो भी आपको सिम्टोमेटिकली बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट आएगा। अब यहाँ पर जो तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट दवा है उसका नाम है पियोनिया ऑफिसिनालिस। अब पियोनिया ऑफिसिनालिस हमारे रेक्टल एरिया यानी गुदा द्वार से ऊपर का जो एरिया है उसकी एक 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 कंप्लेंट की बहुत अच्छी दवा है। चाहे हेमरॉइड्स हो रहे हो, Fistula हो रहा हो, फिशर हो रहा हो और पेनफुल हो, पेशेंट को बैठने उठने चलने में दिक्कत हो, इतना दर्द हो कि असहनीय हो, बिल्कुल मरीज को ऐसा लगे कि बस उठा ले भगवान, इतना दर्द हो रहा है, मैं भाग के जाऊं और किसी तरह से मुझे इस दर्द से छुटकारा मिल जाए, मेरी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, मतलब कुछ भी ऐसा कर लो कि मैं सही हो जाऊं, मैं सब कुछ लुटाने को तैयार हूं। तो ये जो पेन का सेंसेशन है ना, एक्सक्रूशिएटिंग पेन, बर्दाश्त से बाहर वाला दर्द कि ज़िंदगी जिसे कहते हैं ना बिल्कुल दूभर हो चुकी है, वहाँ पर पियोनिया ऑफिसिनालिस बहुत अच्छी दवा है, इमरजेंसी में यूज़ करने वाली दवा है। आप अगर रेगुलरली यूज़ करेंगे तो हो सकता है उतने रिजल्ट आपको ना मिले। तो जब भी इस तरह की तकलीफ़ें आपको आएँ तो आप पियोनिया ऑफिसिनालिस को पाँच बूंद दवा दो चम्मच पानी में डालकर अगर एक एक घंटे पर भी पाँच छः डोज ले लेते हैं तो आपको उस दर्द में, उस सूजन में, उस जो तकलीफ़ हो रही है आपको, उसमें आपको बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट आएगा। लेकिन ध्यान रखें छः डोज से ज़्यादा ना लें। अब यहाँ पर जो चौथी दवा है उसका नाम है एसिड नाइट्रिकम। एसिड नाइट्रिकम मेरी फेवरेट रेमेडी है Fistula के लिए, क्योंकि जब वहाँ पे बदबूदार डिस्चार्ज हो, बर्निंग बहुत ज़्यादा हो, जलन बहुत हो, दर्द बहुत एक्सक्रूशिएटिंग हो, कब बिल्कुल कभी कभी बिल्कुल सही हो जा रहा है, कभी कभी इतना तेज़ हो रहा है कि बर्दाश्त से बाहर है, यानी एपिसोडिक है, कभी बढ़ जा रहा है कभी कम हो जा रहा है और दर्द असहनीय है। संग में पेशेंट को जो डिस्चार्जेस हो रहे हैं वो पीले, हरे यानी येलो या येलोइश ग्रीन कलर के डिस्चार्जेस हैं, बदबूदार हैं, चिपचिपे हैं, पेशेंट दर्द के मारे परेशान है, किसी दवा से इम्प्रूवमेंट नहीं आ रहा है और बर्निंग बर्निंग उस एनल एरिया के आसपास में बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पर acid nitric is a very very good remedy. आप रेगुलरली इस दवा को यूज़ कर सकते हैं। सही तरीका है कि एसिड नाइट्रिक थर्टी सेफर डोसेज में आप दो बूंद दवा दो चम्मच पानी में डालकर या पाँच बूंद दवा दो चम्मच पानी में डालकर लगभग दिन में तीन बार से लेकर पाँच बार तक इमरजेंसी में इस्तेमाल कर सकते हैं। रेगुलर डोसेज है तीन बार, कम से कम पंद्रह दिन तक लीजिए, इंप्रूवमेंट ना आए डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। लास्ट बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी है, उसका नाम है मायरिस्टिका। अब देखिए, सपोज करिए कि आपके एनल एरिया के अंदर कोई एक एब्सेस बन गया जिसमें एक पॉकेट बन गई जिसमें पस इकट्ठा हो गया, आपको नहीं पता, दिख नहीं रही, या आपने फिस्टुलोग्राम कराया उसमें दिख गई, पर आपको इतना पता है कि मेरा बैठना उठना दूभर है, छूना दूभर है, चलना मुश्किल है और तकलीफ में हूँ और डिस्चार्जेस मेरे रुक नहीं रहे हैं, आ रहे हैं धीरे धीरे करके आ रहे हैं, जितनी बार मैं मूवमेंट हो रहा है उतनी बार मेरे को डिस्चार्ज हो जा रहा है। सिलीशिया मैं ले चुकी हूँ या मैं ले, ले चुका हूँ, पियोनिया मैं ले चुका हूँ, पर मुझे इम्प्रूवमेंट नहीं आया है। और अगर ये मेरा डिस्चार्ज पूरा बाहर आ जाए तो मुझे इंप्रूवमेंट आ जाए। तो इस कंडीशन में Myristica is a very good remedy. Myristica Q में इस्तेमाल करने वाली दवा है। आप चाहें तो एक कॉटन में मायरिस्टिका को डुबाकर एनल एरिया के अंदर लगा सकते हैं, उससे पेशेंट में बहुत इंप्रूवमेंट्स आते हैं। नहीं तो आप इंटरनल मेडिकेशन के तौर पर भी ले सकते हैं, तो उसमें आप मायरिस्टिका क्यू की पाँच बूंद दवा दो चम्मच पानी में डालकर लगभग दिन में तीन बार से पाँच बार तक ले सकते हैं। पाँच दिन तक लें, पाँच दिन से ज़्यादा ना लें। पाँच दिन में ही आपके जितने डिस्चार्जेस हैं वो फ्लश आउट हो जाएंगे। अगर इंप्रूवमेंट नहीं महसूस हो रहा है तो नियर बाय डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। कुछ दवाइयाँ लंबे समय ले सकते हैं, कुछ दवाइयाँ नहीं ले सकते हैं। I hope कि मैंने इस वीडियो में जो आपको जानकारी दी थी स्पष्ट थी, स्ट्रेट फॉरवर्ड थी, टू the point थी, आपके फ़ायदे के लिए थी। अगर आप इन बातों पर अमल करेंगे तो इम्प्रूवमेंट आपको भी ज़रूर आएगा और Fistula से निजात मिल जाएगी। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मेरी तरफ से नमस्कार, thank you and जय हिंद।